Hello friends, welcome to prativa creation. मैं हूं प्रतिभा। आज मैं आपके साथ ये जो लहंगा है इसकी पूरी cutting और stitching मैं बताने वाली हूं। अगर आप भी कुछ इस तरीके का लहंगा बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स ये मैंने सिर्फ और सिर्फ दो मीटर fabric में बनाया है और इसका आप घेरा देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा घेरेदार बना है और ये बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा है, लग रहा था। तो फ्रेंड्स अगर आपको इस तरीके का लहंगा बनाना है तो प्लीज़ आप वीडियो को बिना स्किप किए देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे मेज़रमेंट समझा देती हूँ। तो जो हमारी लंबाई है वो हमारी बयालीस इंच है पूरे लहंगे की, ये देखिए, और जो हमारी कमर है वो हमारी चौंतीस इंच की है। तो चौंतीस को हम आठ से भागा देंगे और आठ से भागा हम क्यों देंगे ये मैं आपको बता दूँ। ये देखिए आप पेपर पे देख रहे होंगे ये चार कली, चार इधर, चार इधर, यानी कि जो आगे हमारा चार कली आएगा और पीछे हमारा चार कली आएगा। तो हमारा इस तरीके चार चार हो गया, हमारा आठ कली हो गया। तो अब हम आठ को चौंतीस को आठ से भागा देंगे तो हमारा आएगा चार पॉइंट पच्चीस। अब चार पॉइंट पच्चीस को हम में हम एक इंच प्लस करेंगे तो उसमें होगा पाँच पॉइंट पच्चीस। और एक इंच हम प्लस इसलिए करेंगे क्योंकि ये कली वाला है फ्रेंड, तो कली वाले में ज्वाइंट करते समय कपड़ा बहुत ज़्यादा जाता है हमारा सिलाई में, तो एक इंच हम इसमें प्लस कर लेंगे। तो अब आएगा हमारा पाँच पॉइंट पच्चीस इंच हमारा टोटल आएगा। तो यानी कि एक जो कली हमारी कटेगी वो हमारी पाँच पॉइंट पच्चीस की कटेगी। फ्रेंड्स अगर आप किसी भी साइज़ का लहंगा बना रहे हैं तो बस आपका जितना भी कमर हो उससे आप आठ से डिवाइड कर लें, यानी कि भागा दे दे, और जितना आएगा आपका एक कली उसी हिसाब से आपको सेट करना है। आपका तरीका यही होगा, बस अगर आपका मेजरमेंट अलग है तो आप उस नाप से बनाएं। तो आप चलिए cutting स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने लाइनिंग कपड़ा ले लिया है जो कि दो मीटर है, और जो हमारा मेन कपड़ा है वो भी हमारा दो मीटर है, इस तरीके से। अब यहाँ पे मेन रोल होता है हमारे कपड़े फोल्डिंग का, क्योंकि ये कली वाला है तो हमें कपड़े को किस तरीके से फोल्ड करना है ये ज़रूरी होता है जानना। तो देखिए यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले हमें खड़े खड़े कपड़े को बीचों बीच से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए जैसे इस वीडियो में दिखा रहे हैं हम उसी तरीके से बीच से हम खड़े खड़े इसे फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद हम क्या करेंगे, देखिए ये मैंने बीच से खड़े खड़े फोल्ड कर दिए। अब हम जस्ट डबल, जस्ट यानी डबल, यानी कि बीचों बीच से अब इसे फोल्ड करेंगे। पहले हमने खड़े खड़े फोल्ड किया बीच से, अब हम इसके बीच से यानी कि जो साइड वाला हिस्सा वहाँ से हम बीचों बीच फोल्ड करेंगे। तो ये हमारा फोल्ड करने पे कपड़ा जो कि चार पीस आ जाएगा। ये देखिए आप एक दो तीन एक चार, चार पीस इसलिए क्योंकि हमें आठ पल्ले निकालने हैं, चार आगे के लिए चार पीछे के लिए। तो अब जिस साइड से हमारा ओपन है उस साइड से हम देखिए पाँच पॉइंट एक सूत, एक सूत बढ़ाएंगे क्योंकि पच्चीस आया तो उसे एक सूत ही मान के चलते हैं, ठीक है। तो एक सूत यहाँ पे बढ़ाएंगे तो एक सूत हम यहाँ पर रखेंगे फाइव पॉइंट वन ये मान लीजिए आप, समझ लीजिए अपने हम नॉर्मल भाषा में वन मान लीजिए। अगर आप मैथ के भाषा में जानेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, बट आप नॉर्मल भाषा में जानेंगे तो फाइव पॉइंट वन यानी कि पाँच और एक सूत एक्स्ट्रा। तो अब हम ये पाँच और एक सूत एक्स्ट्रा पे जहाँ से हमारा ओपन है वहाँ से मार्क कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, क्योंकि जो हमारी कमर की है वो हमारा थर्टी फोर इंच है, तो आप इस हिसाब से आइडिया लगाएँ। बाकी जो एक्स्ट्रा यहाँ पर है वो हमारा सिलाई में जाएगा। अब जिस साइड से फोल्ड है बंद वाला एरिया, वहाँ से भी हम सेम उसी तरीके से मार्क करेंगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर हम इसे भी मार्क कर लेंगे। और जो भी एक्स्ट्रा, अब आप सोच रहे होंगे एक्स्ट्रा इसमें बहुत ज़्यादा आ जाएगा, नहीं एक्स्ट्रा ज़्यादा नहीं है, क्योंकि कली वाला है तो कली वाले में सारे साइड में जब हम सिलाई करेंगे तो उसमें सिलाई में जाएगा हमारा कपड़ा सारे कली में। अब देखिए इस तरीके से इंची टेप को हमें रख लेना है और बीचों बीच इस तरीके से एकदम तिखा एक लाइन्स बना देना है, एकदम इस तरीके से। इंची टेप को आप इस तरीके से रखें और एक तिखा लाइन बना दें। तो ये तरीका बहुत ही सिंपल है और बहुत ही इजी वे है। तो आप इस तरीके से अगर आप कली वाला स्कर्ट बनाना चाहते हैं और आपको चाहिए कि दो मीटर कपड़े में आप बहुत ज़्यादा घेरे वाला बनाएं, तो ये टेक्निक आपके लिए बहुत बेस्ट होगा। आप ज़रूर इस पर ट्राई करें। और फ्रेंड्स थैंक यू फॉर आपने मेरे फर्स्ट स्कर्ट की वीडियो को बहुत ज़्यादा प्यार दिया, तो उसके लिए थैंक यू सो मच. और इसी तरीके से इस वाले वीडियो को भी ढेर सारा प्यार दीजिएगा और ढेर सारे कमेंट्स और लाइक दीजिएगा। फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं सिलाई से संबंधित बहुत सारे वीडियोस और आइडिया लेकर आती हूँ, तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए यहाँ पे मैंने कट कर लिया। अब बीच से इस तरीके से आप देखेंगे तो आपके साइड में भी फोल्ड होगा, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से बीचों बीच से सेंटर से कट कर लेना है। ये कट करके आप इसे अलग कर लेंगे। आपको सारे कली को अलग कर लेना है, ऐसा नहीं है कि आपको कली को ज्वाइंट रखना है ये सोच के कि नहीं इसे सिलना नहीं पड़ेगा। अगर आप इसे ज्वाइंट नहीं कर सिलेंगे नहीं तो उसका लुक उतना अच्छा नहीं आएगा, तो इसलिए आपको सारे कली को इस तरीके से अलग कर लेना है पहले, जैसे मैं यहाँ अलग करके दिखा रही हूँ आपको। फ्रेंड्स अगर आपको CROP TOP की भी वीडियो चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको CROP TOP की भी वीडियो चाहिए, इसके ऊपर की मैं उसकी भी वीडियो लेकर आऊँगी, अगर आप कमेंट करके बताएंगे तो।
फ्रेंड्स, इस तरीके के लहंगा आप दिवाली में, किसी भी शादी में, फेस्टिवल सीज़न में या फिर किसी भी ओकेज़न में बना के पहन सकते हैं। मैं इसे दिवाली में पहनने वाली, आप कमेंट करके बताएं आप किसमें पहनेंगे।
यहाँ देखिए चार एक साइड, चार एक साइड, आठ पल्ले हमारे कट गए हैं। ये देखिए चार चार पीस। अब क्या करना है, चार पीस को इस तरीके से पकड़ेंगे और एकदम हल्का सा तिकोना मिलाएंगे। जब तिकोना मिलाएंगे तो आपका नीचे से इस तरीके से थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा आ जाएगा। उसे क्या करना है, हमें हल्का सा राउंड शेप में देके कट कर लेना, जैसे मैं इस वीडियो में दिखा रही हूँ सेम उसी तरीके से। और ऊपर साइड में भी आपको हल्का सा इस तरीके से बढ़ता हुआ दिखेगा, उसे भी आप इस तरीके से कट कर लें। कट कर लेंगे जिससे क्या होगा, आपका राउंड शेप आएगा और इसकी जो शेप है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और प्यारी आएगी। और नीचे से अगर थोड़ा बहुत आपका एक्स्ट्रा हो रहा तो आप उसे भी हल्का सा छटाई कर लें और एकदम राउंड शेप दे दें।
एकदम आप जब कट करेंगे तो आपको खुद ही समझ में आएगा कि आपको कहाँ पर कपड़ा एक्स्ट्रा हो रहा है। तो सेम इसी तरीके से मैंने अस्तर भी कपड़ा कट कर लेना है। तो चलिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने अस्तर और मेन कपड़ा दोनों एक ही मेथड से कट कर लिया है। मैं यहाँ पर आपको मेन कपड़ा सिलना बताऊँगी और उसी तरीके से आप अस्तर भी सिल लें और अस्तर भी कट कर लें। अब देखिए जो भी पैनल आपका इससे जब आप कट करेंगे तो सीधा सीधा आएगा, तिखा तिखा आएगा। तो आपको क्या करना है, या फिर अगर आप सीधा सीधा सिल रहे हैं तो आपको सीधा सीधा वाला ही पैनल को पकड़ना है। अगर आप तिखा तिखा पैनल पकड़ रहे हैं तो आपको तिखा तिखा ही पैनल पकड़ के सिलना होगा। इससे क्या होगा है कि जो उसका आपको सिलने में थोड़ा इजी लगेगा और आपको लगेगा कि आपका जो लाइन है वो एकदम बराबर जा रहा है। वैसे आप किसी भी तरीके से सिल सकते हैं, बट ये तरीका ज़्यादा सही होता है कि जिसकी लाइन जिस साइड है आप उसी साइड सिलें। तो यह देखिए मैंने यहाँ पर सीधी सीधी लाइन पकड़ ली है और सीधी सीधी लाइन को इस तरीके से दोनों को पकड़ के हम ज्वाइन कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपकी प्रेम जो भी आप जिस भी इस कपड़े में बना रहे अगर वो प्रिंटेड है तो इस बात का ध्यान दें कि सीधा सीधा आना चाहिए और उल्टा उल्टे की तरफ ही आना चाहिए। ऐसा ना हो कि एक पल्ला सीधा हो जाए और दूसरा पल्ला हमारा उल्टा हो जाए, तो इस बात का भी आप ध्यान दें। कभी-कभी क्या होता है कि हम सिलते समय ध्यान नहीं देते हैं तो इससे हमारी गड़बड़ी हो जाती है, तो इस बात का भी ध्यान दें आप, जिससे आपकी फिनिशिंग और खूबसूरती ज़्यादा अच्छी बनी रहेगी। तो इस तरीके से मैं आपको यहाँ पर एक पल्ला सिल के दिखाती हूँ। सेम इसी तरीके से आपको सारे पल्ले को जोड़ लेना है और सिल लेना है। तो यहाँ देखिए मैं एक पल्ले सिल के दिखाती हूँ आपको। यहाँ देखिए मैंने एक पल्ला जोड़ लिया। अब इसी तरीके से मैं सारे पल्ले को जोड़ूंगी और इससे हम इसे सिलने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा, जो कि आपने स्टार्टिंग में वीडियो में ही देखा। इस तरीके से हम सिल लेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, मैंने सारे पल्ले को जोड़ लिया, एक दो तीन चार आगे चार पीछे है हमारा, और एक साइड हमने ओपन रखा है, वो मैं अब भी आगे जोड़ के दिखाऊंगी। पहले मैं अस्तर जोड़ूंगी, उसके बाद मैं पल्ले साइड के बंद करूँगी। और देखिए यहाँ पर मैंने अस्तर भी उसी तरीके से सिल लिया, अस्तर में भी एक साइड मैंने ओपन रखा है। अब हम अस्तर और कपड़ा सिलने से बताते हैं आपको। तो देखिए नीचे आपको अस्तर रखना, ऊपर हमें कपड़ा रखना, क्योंकि जब हम इसे पलटेंगे तो अस्तर हमारा अंदर चला जाएगा और मेन कपड़ा हमारा ऊपर आ जाएगा। वो कैसे मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अस्तर को आपको नीचे रखना, सिले हुए हिस्सा जो है वो ऊपर की ओर दिखना चाहिए, जो कि हमारी देखिए सिलाई इसमें दिख रही है, जो कि ऊपर की ओर है। इस तरीके से हम इसे सिलेंगे।
तो यहाँ देखिए हमने सिल ली। अब हम इसे पलटी करके दिखाते हैं। ये देखिए पलटी कर लिए, कितना अच्छे से फिनिशिंग के साथ तैयार हुआ। अब इस पर एक प्रेस चला देंगे जिससे और भी ज़्यादा फिनिश हो जाए। अब हम देखिए यहाँ पर बेल्ट तैयार करेंगे। बेल्ट मैंने चौड़ाई ली चार इंच और लंबाई जितनी हमारी कमर है उतनी, यानी कि थर्टी फोर इंच है। तो थर्टी फोर इंच में एक इंच प्लस कर लें, thirty six sorry thirty five ले लें आप। थर्टी फाइव को इस तरीके से बीचों बीच हम बेल्ट को सिल लेंगे पहले। अब हम इस बेल्ट को कर देते हैं साइड। हमारा बेल्ट तैयार हो गया। अब देखिए जो हमारी फिटिंग वाले निशान थे उस वहाँ पे हम इस तरीके से मार्क करेंगे। सत्रह दुना चौंतीस था तो सत्रह दुना चौंतीस पे हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे और उसके बाद स्कर्ट को बीचों बीच से इस तरीके से सिल देंगे। जो हमारे ओपन साइड था, एक साइड आपको याद होगा कि मैंने अभी आगे दिखाया आपको कि यहाँ पर बंद था, खुला हुआ था, सॉरी। अब इसे भी सिल लेंगे। सिलने के बाद हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। पहले हम इसे सिल लेते हैं ताकि हम इसमें जो बेल्ट है यहाँ पर हम बेल्ट दूसरी तरीके से लगाएंगे फ्रेंड्स। जैसे कि मैं अपनी सारी वीडियो में दिखाती हूँ, हर बार कुछ नए तरीके से मैं बेल्ट लगाती हूँ, तो इस बार भी मैं बेल्ट थोड़ा नए तरीके से लगाऊंगी। तो यहाँ पर इस तरीके से मैं सिल लेना है पहले और साइड की दम तैयार कर लेना है। हमारे सिलाई हो गया साइड का। अब हम बेल्ट को लेंगे उल्टा और हमारी जो स्कर्ट है वो हम सीधे रखेंगे। बेल्ट को इस तरीके से अंदर की ओर डालेंगे और इसे हम पलटी करके ऊपर लाएंगे। पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे दोनों कोने को इस तरीके से पकड़ के एक दूसरे के साथ पिन अप कर देंगे ताकि ये अच्छे से सिक्योर है। तो हम पिन अप कर लेते हैं और जिस तरीके से हम पिन लगा रहे हैं सेम उसी तरीके से इस पर सिलाई भी करने, करना है हमें। फ्रेंड्स मैं अलग-अलग हमेशा बेल्ट के तरीके बताती हूँ, तो अगर आपको पूरी डिटेल में बेल्ट का तरीका जानना है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताएं। तो यहाँ देखिए मैंने सिलाई कर ली है और एक साइड हम, हमें लगाना है फ्यूजिंग और एक साइड हमें लगा रखना है ऐसे नॉर्मल पट्टी। तो यहाँ पर मैं फ्यूजिंग लगाऊंगी, तो यहाँ पर मैं फ्यूजिंग लिख दे रही हूँ एफ। ये देखिए फ्यूजिंग क्या रखना है हमें, जैसे हमारा आगे का कमर पे जो है हमारा चार कली आ रहा तो चार कली जितना बराबर ही हम फ्यूजिंग ऐड करेंगे। तो ये चार कली जितना हम बराबर कट कर लेंगे पहले फ्यूजिंग को और इस तरीके से देखिए रखेंगे। नीचे से हम हाफ इंच छोड़ देंगे और उसके बाद इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद अब हम ये देखिए इस तरीके से मैंने प्रेस कर लिया फ्यूजिंग चिपका कर, ये देख सकते हैं आप। ये देखिए फ्यूजिंग कितने अच्छे से लग गया अंदर। ये धागे बहुत ज़्यादा भी बाहर निकल रहे थे इसलिए मैं कट कर लेती हूँ। अब देखिए हल्का सा मैं कपड़े को फोल्ड करना और इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से आपको फोल्ड करके सिल लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई कर ली है, सिर्फ और जो फ्यूजिंग वाला एरिया उसको मैंने नहीं सिला। यहाँ पे मैं लास्टिक अटैच करूँगी, तो लास्टिक आपको कितना अटैच करना है ये मैं बता दूँ। फ्यूजिंग से आपको दो इंच कम लास्टिक को अटैच करना, आपका जितना भी फ्यूजिंग उससे दो इंच लास्टिक को कम अटैच करके इस पर सिलाई कर दे। जैसे हम नॉर्मली लास्टिक को सिलते हैं सेम उसी तरीके से इसको सिल लेना। तो चलिए देखते हैं अब इसका फाइनल लुक।
फाइनल लुक कुछ हमारा इस तरीके से आप देख सकते हैं। पीछे मैंने इलास्टिक लगाया और आगे का जो फ्लेयर है वो कितना ज़्यादा प्यारा और खूबसूरत दिख रहा है और सिर्फ और सिर्फ ये दो मीटर में बना है। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिएगा एंड हमारे चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन घंटी जरूर दबाइएगा।